हेलो डियर स्टूडेंट, मैं आज आपको सोशियोलॉजी पढ़ाऊंगा। सोशियोलॉजी में बेटा बीए फर्स्ट सेम में आपने यूनिट और फर्स्ट और सेकंड में बहुत सारे टॉपिक्स पढ़े। उसी प्रकार बीए सेकंड सेमेस्टर में बहुत सारे यूनिट और टॉपिक हैं, उसको हम एक एक करके पढ़ेंगे। जो लखनऊ यूनिवर्सिटी का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो आपका टॉपिक निर्धारित है उसी के आधार पर हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो पहला जो टॉपिक है आपका सोशियोलॉजी में वो है स्टेटस, है ना। यूनिट फर्स्ट में जो पहला टॉपिक है वो है स्टेटस। क्या है स्टेटस, इसके बारे में बात हम करेंगे कि स्टेटस क्या है, है ना। तो देखेंगे कि every person has his or her own position for position in the society which a called status in the sociologist language, है ना बेटा, सोशोलॉजिस्ट लैंग्वेज। तो कहने का मतलब इनके ये है कि प्रत्येक व्यक्ति का समाज में अपना कोई न कोई पद या दर्जा होता है, जिसे समाजशास्त्री भाषा में प्रस्थिति कहा जाता है, है ना। जिसे समाजशास्त्री भाषा में क्या कहा जाता है, प्रस्थिति कहा जाता है, स्टेटस कहा जाता है कि समाज में कोई जो व्यक्ति है, चाहे मैं हूं, चाहे आप हैं, चाहे कोई अदर पर्सन है, है ना, हर का अपना एक क्या होता है, एक सामाजिक पद होता है, एक स्टेटस होता है, है ना, उसी के अकॉर्डिंग वो काम करता है। तो अगर हम इसकी अर्थ और परिभाषा, मीनिंग और डिफिनेशन अगर जान लेंगे स्टेटस की, तो हम अच्छी प्रकार से जान पाएंगे। ठीक है, तो पहले डेफिनेशन हम देख लेते हैं क्या है। Bierstedt said that general status is a position in society a group, है ना, कि स्टेटस क्या है, सामान्यतः एक परिस्थिति है, समाज अथवा एक समूह में एक पद है, है ना, समाज अथवा समूह में एक पद है। अकॉर्डिंग टू बिरस्टेड, बिरस्टेड कहते हैं कि समूह और समाज में क्या है, एक पद है, या तो सोसाइटी हो या तो ग्रुप हो, उसमें एक पद होता है। मतलब जैसे कहने का मतलब उनके है कि जैसे सोसाइटी में आप हैं, मान लीजिए इंडियन सोसाइटी में रह रहे हैं, भारतीय समाज में रह रहे हैं, तो भारतीय समाज में प्रत्येक व्यक्ति का एक पद होता है, है ना। आप अगर किसी आ, क्या कहते हैं आ, संस्था से जुड़े हैं, वहां पे आपका एक पद होगा, इंडियन जो इंस्टीट्यूशन है, जैसे लाइक इसरो में वैज्ञानिक हो सकते हैं आप, है ना, आ, क्या कहते हैं आ, वैज्ञानिक हो सकते हैं, यूनिवर्सिटी में आप डीन हो सकते हैं, है ना, प्रोफेसर हो सकते हैं। तो एक जो क्या है, एक पद से है, कहने का मतलब उनके कि समाज में एक पद से है। ठीक है बेटा, बिरस्टेड कहते हैं। बिरस्टेड की एक किताब दी, सोशल ऑर्डर, बड़ी फेमस बुक है उनकी, बिरस्टेड की।
ठीक है, तो आगे बात करते हैं जो simple definition of state according Ogburn and Nimkoff. एक बुक थी आगबर्न एंड निमकॉफ की, a handbook of sociology, a handbook of sociology, उसमें इन्होंने ये बात कही थी, है ना, कि the reference the position of individual the group. Ogburn परिस्थिति की सबसे सरल परिभाषा यह है कि यह समूह में व्यक्ति के पद का प्रतिनिधित्व करती है। जो इंडिविजुअल होता है उसको, उसका प्रतिनिधित्व करती है, किसमें? समूह में, ग्रुप में उसका क्या करती है? प्रतिनिधित्व करती है। कोई जैसे आप, अ, मान लीजिए एक समूह है, मान लीजिए, अ, व्यापारियों का समूह है, तो व्यापारियों के समूह में एक जो ऑक्यूपेशनल ग्रुप है उसमें क्या है, हर का एक, अ, एक पद होता है भाई, जैसे फिक्की है, फेडरेशन ऑफ इंडिया है ना, और क्या कहते हैं, तो उसमें, अ, क्या है, फिक्की में एक अध्यक्ष होता है, प्रेसिडेंट होता है, तमाम मेंबर्स होते हैं, तो उसका एक पद है, है ना। कहने का मतलब क्या है, पोजी-, एक पद है, एक परिस्थिति है, ठीक है। ये कहते हैं कौन, कहते हैं आगबर्न और निमकाफ, ठीक है। इसी प्रकार लिंटन साहब की एक परिभाषा है, है ना। तमाम लोगों ने इसकी अलग-अलग डिफिनेशन दी है, तो दो जो बड़ी इंपॉर्टेंट डिफिनेशन है वो मैंने आपको बताई, ठीक है। अब इसके करेक्टरिस्टिक्स जान लेते हैं। अ, क्या है करेक्टरिस्टिक्स, यानी इसकी जो विशेषताएं हैं वो क्या हैं। परिस्थिति समाज की आवश्यक परिणाम है, necessity result of status society, मतलब आवश्यक है, मतलब बिना परिस्थिति के कोई भी सोसाइटी रन नहीं कर सकती, चल नहीं सकती। हर एक सोसाइटी में एक परिस्थिति होती, इसको अकॉर्डिंग चलती है सोसाइटी, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा रिपोजिशन ही एसोसिएट विद status, है ना, परिस्थिति के साथ प्रतिष्ठा जुड़ी होती है। कहने का मतलब बिना परिस्थिति के कोई समाज में प्रतिष्ठा नहीं हो सकती। जैसे परिस्थिति की बात करें, जज की परिस्थिति, अब उसकी प्रतिष्ठा कैसी है, जज की बहुत समाज में प्रतिष्ठा है, चपरासी की प्रतिष्ठा कम होती है, जो प्यून है उसका status कम होता है, लेकिन जज की एक प्रतिष्ठा होती है, है ना, या डीएम की एक प्रतिष्ठा होती है। परिस्थिति क्या है, डीएम समाज में एक पद है, उसके साथ एक प्रतिष्ठा जुड़ी है, है ना। रिपोजिशन एसोसिएटेड विद status, प्रतिष्ठा, ठीक है बेटा। एक अच्छा डॉक्टर, उसकी प्रतिष्ठा जुड़ी हुई है। एक इंजीनियर, उसकी प्रतिष्ठा क्या है, पद है, एक status है समाज का, परिस्थिति है, और उसी से उसकी क्या है, परिस्थिति की क्या जुड़ी हुई है, प्रतिष्ठा जुड़ी हुई है। दूसरा, ठीक है, परिस्थिति समाज में स्तरीकरण का द्योतक है। Status indicate the stratification of society. स्तरीकरण समाज में स्तरीकरण को बताता है। जैसे मान लीजिए बेटा, स्तरीकरण आप जानते होंगे, अ, हायरार्की होती है, परिस्थिति उच्च और निम्न में विभाजन की बात करता है, है ना, उच्च निम्न की बात करता है, आयु के आधार पर, लिंग के आधार पर, परिस्थिति के आधार पर। जैसे समाज में डिफ्रेंसिएशन की बात करते हैं, विभेदीकरण की बात करते हैं, लिंग के, आयु की आधार पे बात करते हैं, है ना। स्ट्रेटिफिकेशन है, एक लेयर है, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, है ना। उसी तरह परिस्थिति, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई चपरासी है, स्ट्रेटिफिकेशन का काम करता है आयु के आधार पर, लिंग के आधार पर, ऑक्यूपेशन के आधार पे, है ना, डिवीजन करता है। ठीक है बेटा, status indicate the stratification of society. ठीक है बेटा, आगे the maintain of situation done by the first person his own way. इसका मतलब क्या है? एक परिस्थिति का निर्वाह प्रथम व्यक्तियों के द्वारा अपने ढंग से किया जाता है। मतलब व्यक्ति जो अपने ढंग से, कोई एक परिस्थिति मिली है, मान लीजिए उस पद, उस परिस्थिति पे बहुत लोगों ने काम किया है। मान लीजिए जैसे प्रधानमंत्री जी, जब प्रधानमंत्री का जो पद है, status है, जो परिस्थिति है, उस पर कभी मोदी जी ने अपने हिसाब से काम किया है, कभी इंदिरा जी ने अपने हिसाब से काम किया है, ठीक है, सबने अपने अलग अलग ढंग से काम किया है। ठीक है बेटा, सबने अलग अलग ढंग से काम किया है। ठीक, अब the concept of status can only be under root in the context of their people, status can not be separate from role, है ना। अब क्या है, the concept of status can only under, under, uh, क्या कहते हैं, uh, sorry, the concept of, uh, status can only be understood the concept of the people. ठीक है, कॉन्सेप्ट ऑफ द पीपुल। इसका कहने का मतलब यह है कि, अ, परिस्थिति की अवधारणा एक दूसरे व्यक्तियों के संदर्भ में समझाया जा सकता है। मतलब परिस्थिति की जो अवधारणा है वो किसके, दूसरे व्यक्ति के संदर्भ में ही समझाया जा सकता है। जो परिस्थिति की अवधारणा है दूसरे व्यक्ति के संदर्भ में समझाया जा सकता है। कैसे समझाया जा सकता है परिस्थिति की अवधारणा दूसरे व्यक्ति के संदर्भ में समझाया जा सकता है, है ना। कैसे समझाया जा सकता है कि भाई कोई भी स्थिति है वो रेफरेंस के द्वारा ही समझाया जाएगा। कोई व्यक्ति बताएगा कि ये डॉक्टर है, एक इंजीनियर है, ठीक है, उसी के रेफरेंस समझाया जाएगा। दूसरा का status can not be separate from role, मतलब बिना परिस्थिति, बिना रोल के कोई भी परिस्थिति नहीं, मतलब अलग नहीं किया जा सकता इसको, है ना। ठीक है, अब आगे नेक्स्ट में बात हम करते हैं। Scientifically the terms status was use Ralph Linton book the study of man. वैज्ञानिक रूप से जो फर्स्ट टाइम सोशियोलॉजी में टर्म्स यूज किया गया वो थे कौन, राल्फ लिंटन साहब, the, the book study of man 1936 में किया था साइंटिफिक रूप से। इसके पहले status एंड रूल की बात की थी अरस्तु साहब ने पॉलिटिकल साइंस में, लेकिन समाजशास्त्र में लाने का श्रेय रॉल्फ लिंटन साहब को है। ठीक है बेटा, type of status, Ralph Linton divided condition found the society into two parts. इन्होंने दो भागों में बांटा है, अ, अ, परिस्थिति को, एक है एस्क्राइब status, दूसरा अचीव, है ना, प्रदत्त परिस्थिति, दूसरा अर्जित परिस्थिति। प्रदत्त परिस्थिति क्या है, अर्जित परिस्थिति क्या है, इसको हम देखेंगे। ठीक है बेटा, प्रदत्त परिस्थिति क्या है और अर्जित परिस्थिति क्या है, इसको एक बाय एक करके हम देखेंगे। ठीक है बेटा, नंबर एक, एस्क्राइब status क्या है। There certain status in the society is automatically attend without paying attention the quality of the person, the quality of the person. समाज में कुछ परिस्थितियां ऐसी जो स्वतः गुणों पर ध्यान दिए बिना उसको स्वतः ही प्राप्त, मतलब वो गुण के आधार पर नहीं, वह स्वतः ही मिल जाती हैं। The person does not have any control over the given situation like male, child, उस पर कोई कंट्रोल नहीं होता, उस परिस्थिति को पाने में उसका कोई कंट्रोल नहीं होता। लाइक मेल यानी पुरुष, चाइल्ड बच्चा, वुमेन, टॉल, शॉर्ट, लंबा, छोटा, एटसेट्रा। ठीक है, एस्क्राइब status इसको कहते हैं, जो मतलब अपने आप पाई जाती है, जन्म होता है उसी के आधार पे एस्क्राइब status पाई जाती है। बे, बेस और determination of the ascribe status क्या है, इसका आधार क्या है, विभेदीकरण का इसका क्या आधार है, डिटर्मिनेशन कैसा है, है ना, उसको हम देखेंगे एक एक करके। ठीक है, नंबर एक, जेंडर डिफरेंस, लिंग के आधार पे, एज के आधार पे, आयु के आधार पे, किनशिप नातेदारी के आधार पे, जन्म, बॉडी फीचर्स के आधार पे, कास्ट एंड स्पेसीज, जात एंड जो प्रजातियां हैं उसके आधार पे हम देखेंगे कि क्या है, अ, प्रदत्त परिस्थिति। ठीक है बेटा, नंबर एक, जेंडर डिफरेंस। भाई जेंडर डिफरेंस का मतलब होता है जो आयु के आधार पे, यानी जो उस, अ, क्या कहते हैं, जेंडर लिंग के आधार पर जो डिफरेंस होता है, भाई पुरुष है कि महिला है, है ना, इसके आधार पर डिफरेंस होता है। कोई अर्जित तो होता नहीं, ये तो प्रदत्त होता है। या तो आप पुरुष होंगे या तो आप महिला होंगे। ये डिफरेंस। आयु, आयु चार वर्ष, पांच वर्ष, दस वर्ष, पच्चीस वर्ष, पचास वर्ष, जो एज डिफरेंसेस है, इसको आप अर्जित थोड़ी नहीं करते हो, ये आप अपने आप होती चली जाती है। भाई आप पैदा हुए, अपने आप जो है बढ़ती चली गई आपकी एज, आप इसे रोक नहीं सकते हो, अपने आप चली रहती है। तो ये क्या हो जाएगी, ये क्या होगी, प्रदत्त हो जाएगी, किनशिप।
है ना। नातेदारी, कुछ प्रकार की नातेदारियां अचीव भी होती हैं कुछ, लेकिन मेन जो नातेदारी होती है वो प्रदत्त होती है। कैसे? जैसे आपने जन्म लिया, मां से आपका संबंध, पिता से आपका संबंध, अंकल से आपका संबंध, चाचा से आपका संबंध, है ना। बॉडी फीचर्स क्या है, जो बॉडी के जो लंबा गोरा सुंदर है ना, बॉडी जो फीचर्स हैं आपके, वो क्या है, ये भी क्या हो जाता है, आप अचीव थोड़े ना करते हैं, ये प्रदत्त होती है कि भाई आप पैदा होंगे या तो काले होंगे या तो गोरे होंगे, या तो छोटे होंगे या तो लंबे होंगे या तो मोटे होंगे, है ना, ये अपने आप देता है। भाई काला गोरा तो आप अपने आप को कर नहीं सकते, बहुत फेयर एंड लवली लगा लेंगे या कुछ लगा लेंगे आप, उससे थोड़ी सुंदरता बन जाएगी। व्यक्ति जब काला पैदा होता तो काला ही रहेगा, सांवला है तो सांवला रहेगा, गोरा है तो गोरा रहेगा, मिल्की अगर है तो मिल्की रहेगा, है ना। तो ये भी क्या होता है, प्रदत्त होता है, अर्जित नहीं होता। कास्ट एंड स्पीसीज, जात और जो प्रजातियां हैं वो भी क्या है, प्रदत्त का उदाहरण। आप ब्राह्मण में पैदा होते हैं या क्षत्रिय में पैदा होते हैं या शूद्र में पैदा होते हैं, है ना, किसी प्रजाति में जैसे होते हैं, निग्रॉइड में होते हैं, प्रोटो में होते हैं, मंगोलाइड में होते हैं। ये जानबूझ के थोड़े ना आप चले जाएंगे, हम मंगोलाइड में चले जाएं। आप जिस परिस्थिति में पैदा होंगे, जिसमें पैदा होंगे, वो चाहे प्रोटोलाइड हो चाहे मंगोलाइड हो, वो क्या होती है, प्रदत्त होती है, आप अचीव नहीं कर सकते उसमें। ठीक है बेटा, तो पहला रोल है प्रदत्त, स्क्राइब, है ना, सॉरी status, पहला स्क्राइब, आप विभिन्न एग्जाम्पल के माध्यम से जाने। और सेकंड बात करते हैं अचीव status, जो व्यक्ति क्या करता है, ये जो अचीव status होता है, समाज में कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं जिन्हें व्यक्ति अपने गुणों, योग्यता की क्षमता के आधार पर प्राप्त करता है, यानी जो गुणों के द्वारा, है ना, गुणों के द्वारा और क्षमता क्षमता के द्वारा प्राप्त की जाती हैं। There are also some situation in the society which person get on the basis of his merit and ability. There is a called achieve status like education, business man, है ना, मतलब अपनी क्षमता योग्यता के आधार पे वो क्या करता है, प्राप्त करता है, उसे कहते हैं अर्जित परिस्थिति। जैसे एजुकेशन में भाई आप एजुकेशन लेके डॉक्टर बन सकते हैं, इंजीनियर बन सकते हैं, है ना, वकील बन सकते हैं, जज बन सकते हैं। बिजनेस, है ना, क्या है बिजनेस, क्या आप अचीव कर दें, पैदा होके तो मिलेगा नहीं आपको। भाई धीरू भाई अंबानी मान लीजिए उन्होंने एक पाँच सौ रुपये से अपना बिजनेस स्टार्ट किया, उन्होंने अचीव किया। आज मुकेश अंबानी वर्ल्ड के टॉप रिचेस्ट में से हैं, अपना एम्पायर उन्होंने फड़ा फैलाया, है ना।
ठीक है, उसी तरह टाटा ग्रुप, बिरला ग्रुप, जो भी जितने भी रईस हैं, जितने भी आ, मतलब क्या कहते हैं बिजनेसमैन है, छोटे बिजनेसमैन, डालमिया हो गए, लखनऊ में बहुत लोग हैं ऐसे, है ना। तो क्या किया उन्होंने, अचीव किया। मैरिज भी अचीव का उदाहरण है। कैसे? क्योंकि आप मैरिज करते हैं तब आप पति बनते हैं, तब आप शादी करने के बाद किसी के पति बनेंगे, मौसा बनेंगे, किसी के मामा बनेंगे। मामा तो भी शादी के द्वारा ही होता है, है ना? तो कहने का मतलब कि जो आप अर्जित करें स्वयं के द्वारा, ठीक है, base of determination of achieve, विविधीकरण क्या है, इस आधार पे हम बात करें अचीव रोल क्या क्या विभेदीकरण है, वो किस आधार पे है, उसको हम एक एक करके समझें। ठीक है बेटा, वो है क्या है, प्रॉपर्टी, संपत्ति। संपत्ति आप क्या है, अचीव के द्वारा यानी अर्जित परिस्थिति के द्वारा इकट्ठा करते हैं। भाई कुछ ज्यादा संपत्ति, कुछ कम संपत्ति, है ना। भाई संपत्ति किसी ने बहुत ज्यादा बनाई, पता चला आ, क्या कहते हैं इसमें देखिए टाटा के पास बहुत ज्यादा संपत्ति, अचीव किया उन्होंने। लखनऊ में आ, क्या कहते हैं लडानी ग्रुप है, बहुत अचीव किया उन्होंने, है ना। बहुत ऐसे सुब्रत राय सहारा देखिए क्या है, स्कूटर से व्यापार करते थे, आज उनके पास बहुत सारी संपत्ति, अचीव किया प्रॉपर्टी उन्होंने। बिजनेसमैन की बात हम करें, है ना, बिजनेसमैन के जैसे पहले हमने एग्जांपल दिया टाटा, बिरला, अंबानी ग्रुप हो गया, एयरटेल हो गया, आदित्य बिरला, बजाज, क्या इन्होंने अचीव किया है। पैदा होते ही रईस नहीं रहे, इन्होंने अचीव बिजनेस अंपायर खड़ा किया है इन्होंने, ठीक है। मैरिज अचीव का है कि आपने जिससे शादी की उसी से आपकी परिस्थिति बनेगी, है ना। विवाह, एजुकेशन, एजुकेशन में क्या है, एजुकेशन में मान लीजिए भाई आपने डॉक्टरी की पढ़ाई की तो डॉक्टर बन गए, अचीव किया। इंजीनियरिंग की पढ़ाई की तो आप इंजीनियर बन गए, अचीव किया आपने, ठीक है। जज की पढ़ाई की, आपने आईएएस की तैयारी की, पीसीएस की तैयारी। अब मान लीजिए आप बीए कर रहे हैं, बेटा बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं, अगर आप बीए सब पास कर जाएंगे तभी तो बैचलर ऑफ एजुकेशन की आपको डिग्री मिलेगी। तो क्या किया आपने, अचीव किया। या यहां तक आप जब आए तो इंटर पास करके आए, ये आपने अचीव किया एजुकेशन में, है ना। और अचीवमेंट के आधार पर क्या कहते हैं, status, ये भी अचीव की का एग्जाम्पल। अचीवमेंट क्या किया होल लाइफ में, क्या अचीवमेंट किया भाई। देखिए मोदी साहब क्या है, आरएसएस के एक छोटे कार्यकर्ता थे, आज वो अचीव उन्होंने करते हुए पहले चीफ मिनिस्टर बने गुजरात के, और वर्तमान में क्या है, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर है, है ना, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर है। ये रामनाथ कोविंद सर को देखिए, वो भी आरएसएस के थे, वर्तमान में क्या है, आपके प्रेसिडेंट है। ठीक, कोई भी ले लीजिए, इसरो में बहुत सारे वैज्ञानिक हैं। सारा भाई क्या थे, सारा भाई क्या उन्होंने अचीव किया। एपीजे अब्दुल कलाम एक सामान्य फैमिली से थे, एक सामान्य फैमिली से थे, उन्होंने अचीव किया इसको। ठीक है बेटा, तो कहने का मतलब मेरे यही है कि जो एपीजे अब्दुल कलाम है, एक सामान्य फैमिली से प्रेसिडेंट का पद उन्होंने अचीव किया। तो अचीव के आधार पे जो है अर्जित परिस्थिति का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। ठीक है बेटा, तो इस प्रकार जो आपका ये लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है। बाकी जो इसका और भाग है वो नेक्स्ट वीडियो में। Thank you student.